ये उंदर कनी जड़ी बूटी है, रसायन के लिए बहुत काम की चीज़ है। उंदर कनी को चूहा कनी भी कहते हैं, मूसा कनी भी कहते हैं, आखू पर्णी भी कहते हैं, मूसिका पर्णी भी कहते हैं और मांस पर्णी भी कहते हैं। ऐसे बहुत नामों से अलग अलग प्रांतों में उसको जाना जाता है। ताम्र की सफ़ेद भस्म इसे एकदम निरुद्ध भस्म हो जाती है। ये उंदरकनी का फूल भी देखो, ऐसे पीले कलर का उनका फूल आता है। ऐसे पीले कलर का अभी फूल खिला नहीं है, कड़ी है, पीले कलर का बिल्कुल फूल आता है, छोटा छोटा बिल्कुल। देखो अभी कड़ी है, फूल खिला नहीं है, एक दो दिन में खिल जाएंगे। देखो पीले कलर का एकदम फूल आता है। इसका ऐसे पात्रा तोड़ लेना है, ऐसा पात्रा तोड़ लो, पूरी जड़ी बूटी नहीं तोड़नी है, सिर्फ पात्रा पात्रा ही तोड़ना है। ऐसा पात्रा सभी तोड़ लो इसी तरीके से, और डेढ़ सौ ग्राम पात्रा तोड़ लो। डेढ़ सौ ग्राम पात्रा के बरोबर मिक्सर में डालकर अगर तो खाने में डालकर लुगदी कर डालो, और बाद में शुद्ध किया हुआ कंटक वेदी ताम्रपत्र एक तोला लेकर और डेढ़ सौ ग्राम की लुगदी के बीच चटनी जैसी लुगदी हो जानी चाहिए। लुगदी के बीचों बीच रखकर उसको सराउट संपुट कर कर दस किलो उपले की अग्नि दे दो। दस किलो साणे, जो गाय का गोबर का साणा बनता है ना, वो दस किलो उपले की साणे की अग्नि दे दो। ऐसी तीन अग्नि उनको देनी है इसी तरीके से। तीन बार अग्नि दे दो, एकदम मुलायम भस्म हो जाएगी, एसिड प्रूफ भस्म हो जाएगी। बाद में वो भस्म को आप किसी भी तरीके से औषध के रूप में जहाँ भी उनका उपयोग करना हो वहाँ कर सकते हो। उसको ये भस्म को गुरु भस्म भी कहा जाती है। सेम गुरु भस्म के बराबर ही उनका सभी गुण है। गुरु भस्म इसलिए उनको कहा जाती है। ये भस्म सफ़ेद बिल्कुल पूरा वजन की भस्म मिलेगी आपको। वहाँ जिसका ये भस्म को जिस तरीके से उपयोग करना हो कर सकते हो। जहाँ भी उपयोग करोगे औषधों के रूप में वहाँ आपको सफलता मिलेगी। ऐसी ये जड़ी बूटियाँ बहुत काम की चीज़ है।
दूसरी, शरीर के लिए ये शरीर में कहीं कांटा लग गया है, कांच घुस गया है अगर, तो पतरा कोई लोखंड का माटी अंदर शरीर के अंदर सिरा पर के घुस गई है तो उसकी लुगदी कर दो पात्रे की, और वो लुगदी वहाँ जहाँ घुस गया है, कांटा का कांटा टूट गया है, वहाँ ये लुगदी रख दो और पाटा बांध दो, सुबह तक सारा कचरा निकल जाएगा। ये भी अच्छी तरह बहुत काम करती है। शरीर में से जो भी सीरा हुआ है, कटा भंग गया है अंदर, कांच का टुकड़ा अंदर रह गया है, लोखंड का टुकड़ा अंदर रह गया है, अगर कोई सड़ी बड़ी अंदर रह गई है, शरीर के अंदर लग गया है तो काटने में टूट गया है, तो उसकी लुगदी करके वो वहाँ वो स्थान पर रख दो और पाटा बांध दो, सुबह वो आपो आप बाहर निकल जाएगा। एकदम ऐसी जड़ी बूटियाँ है। ये जड़ी बूटियाँ को देहवेधी और लोहवेधी भी कहा गई है। दिव्य वनस्पतियाँ है ये।